नमस्कार दोस्तों मेरा उल्शास्तिरी सवगत करता हूँ आपका दोस्तों जिस टोपिक के बारे में आज हम चर्चा करेंगे वो है मिधून लगन के अंदर सुकरदेव कैसा result देता है तो मिथुन लगन में सुक्रदेव का कैफ़ल होगा अब देखिए लगन के अंदर तीन लिखा है पर्तम भाव के अंदर तीन लिखा है तो आप समझ लेज़े मिथुन लगन के जात्कों की कुंडली होती है अब बारा भाव होते हैं हरा भाव के अंदर शुक्रद्यव कोहीं ना पैसा शेड्र डें गें इसी के बारे में आपके बताने जा रहा हूंु घुझे है मित्धुन लगन Level के सुद्धा बुद्धेतव के अंदर रापा ही स्वामिध को जल देगए इसलिए शुकर अपने result देंगे तो किश के कारक होते है शुकर बहुत सुकर के कारक होते है जिंत्की के अंदर आपको जोभी बहुत वंकर देओ उच्छे उग्द ह कारक होते है इसाल जाए निक doctors प्रेस कारक के सपत Alberta कारक हो तो प्रेस कारक करने से पहले तीन चीजह जहां ना है यहां जoe छुपt हैं होथाटी हुए वहां भी दरुस्टी सप्वेज़ कि भी बर रिजल्ट के लेते हैं जोंब में थिए शे departe के बीच में कोई भी घरह हुता है यानि किका किसीगर्य का जिरो से थीज के बीच में कमजोर हो जाता है और और वो नाच से फल दे पाता ना वो बुरे फल देता है वो नुट्रल हो जाता है वो सामन्ने हो जाता है जीरो हो जाता है तो वो नक सकरातमक फल देगा दसा जो भी सकरातमक या नकरातमक फल देखने को मिलेंगे आपको अगर मिथुल लगन में ही सुकुर का फल अगर देख मिसाज पहुत अच्छी बाते करने वाला मनमोजी परिफ्यूम का सोकीन बात करने का सोकीन दोस्त बनाने का सोकीन काफी मिलनसार संसकारी और ऐसे जातों के मित्र बहुत होते हैं और जातक जिन्दकी के अंदर भोतिक की प्राप्ति करने वाला ऐसे जातक बिल्कुल सूट जाकान इन सब की प्रारप्ति करने वाला होता है जातक होता है अगर जातिका है तो बहुत सुन्दר और जातक या काफी और आकरसक की समखा होगा सात्वी दर्ष्त्य सब्तम भाव पे विभा भाव पे तो जातक को अपनी मन मर्जी की लड़की मिलती है और उसका विभायmeno जिवन भी काफी अच्छा जाता है दूसरे भाव के अंदर सुक्र देव अपनी सतरु रासी के अंदर कैसे रिजल्ट देंगे तो हाँ पे वह अच्छा रिजल्ट देंगे चाह्ये वो अपनी सतरु रासी में भी क्यों बहुत अच्छी होगी तीसरे बहुत मेहनत के बाद रिजल्ट देगा पर जातक बहुत प्राकर्मी होगा जातक गायक भी हो सकता है अगर यहां पर बुद्ध मिल जाए तो जातक गायक या फिर किसी भी गायक होगा या फिर निरत्यों के छेत्र में बहुत अच्छी जगा पे देखा गया है ऐसे जातक को तो जातक अपने भाई बहनों से प्यार करने वाला होगा जातक को परिश्रम के बाद ही रिजल्ट मिलेगा और जातक पर पहुत प्राकर्मी होगा साथवी दरुष्टि नौम भाव पे जातक भगवान को मानने वाला होगा काफी करम काफी अच्छे होंगे जातक के और अपने पेटा से भी प्यार करने वाला होगा सुक्र चोते भाव के अंदर यहाँ पे वो दी सा बली हो जाता है पर जाता कि यहाँ पे नीच का भी हो जाता है नीच का मतलब अच्छे फल नहीं होंगे और यहाँ पे दिख बली होने के बाद अच्छे रिजल्ट देंगे तो यहाँ पे मिले जुले आपको रिजल्ट देंगे पर जाता दर कैसा होगा म सुक्षीता चाहिए वह थोड़ी परिशरम करके थोड़ी मेनत करके जैब यह आप प्राप्त करेंगे वहाथ वहाओ के अंदर सुकर अपनी खुद की रासी के अंदर तो यहां पर वो बहुत ही अच्छा result देने वाले हैं बहुत ही अच्छा result देंगे कैसा देंगे तो जातक यहां पर बहुत अच्छा बिजनिस कराएंगे, बिजनिस में अच्छा पहनी लड़की होने के चांसिज होंगे ऐसे जातक को, जातक बहुत पढ़ाई करके भाग्योदे करने वाला होगा, जातक अगर सेल बजार में या फिर मुच्वल फंड में पैसे लगाएगा, तो उसम अगर कोई घरह बैट तो अच्छा नहीं माना जातां , यहां पर क्या हो गउगा, फतनी पत्नी हो में पती आपस में बदवेद करादेगा, जातक में पեत्रिक को लेकर को लेके, या मत्ततनी को ni कोट के चेरी में जाना पड़ सकता है यहां पर शुक्रदेव अच्छे रिजट नहीं देंगे बारवा भाहो पेन की दरश्टी तो जातक का वैव बहुत कराएंगे आमदनी कम होगी जातक को बीमारिया भी थोटी मुट थोटी मुटी देखी गई है साथ भाहो के अंदर शुक्रदेव तो कैसे रिजट देंगे अपने मित्र की दासी में तो जातक क्या अगर गुरू का प्लेशमेट अच्छा हुआ तो जातक का पतनी से बहुत अच्छा सहयोग मिलेगा जातक की वाईब को बहुत ही अच्छे भागेसाली परिवार से होगी तो यहाँ पे जातक को partnership का भी बहुत अच्छा फैदा मिलेगा, अगर वो partnership करेंगे तो website में भी उनको काफी अच्छा लाब मिलेगा, आठव भाव के अंदर सुक्रदेव कैसे result देते हैं, तो यहाँ पे initial stage पे तो वो दिक्कत देंगे, पर अगर बुद्ध देव की अगर डिगरी अच्छी हुई, बुद्ध देव अगर बली हुए, तो यहाँ पे initial stage पे थोड़ा परिश्रम कराके अच्छे फल देंगे, विपरित राजयोग छटे भाव में भी मनाएंगे, पर क्योंकि यहाँ पे नीच की हो जाएंगे, तो यहाँ पे थोड़े कम ही इसका परवाव देखने को मिलेगा, बट अगर यहाँ पे हैं, आठवे भाव के अंदर सुक्रदेव और बुद्ध देव की कंडिशन अच्छी डिगरी होनकी, तो जातक को थोड़ा परिशानी करने के बाद फिर उनको पहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, यह विपरित राजयोग बनता है, नौम भाव के अंदर सुक्रदेव अपनी मित्र रासी के अंदर, तो कैसा रिजल्ट देंगे, तो जातक बहुत भाग्य होदा होगा, और जिन्दकी के अंदर, जब जब सुक्र की दसा अंतर दसा चलेगी, तो जातक का भाग्य साथ देगा, जातक का भाग्य भी साथ देगा, और जातक की संतान भी काफी अच्छी होगी, और सुक्र के अंदर, जिन्दकी के अंदर, जो भी उनकी इच् यहां पे वो राजयोग बनाते हैं तो आप यह समझे लेगे शुक्र की दसा अंतर दसा के अंदर जातक को सारी चीजे मिल जाती हैं बिजनिस पहुत अच्छा चलेगा नोकरी करें तो मुझ बदबे करेंगे जितके गंदर भोतिक सुक वहान सुक मकान सुक और भाग्य का अच्छा होगा पहली पुत्री के योग बनाएंगे बड़े मित्रों बड़े भाईयों से जातक को अच्छी एडवाइज मिलेगी और लाब भी मिलेगा बार्वे भाव के अंदर शुक्र देव कैसे रिजन्ट देंगे अगर बुद्ध देव की कंडिशन अच्छी नहीं ह अच्छी होई तो अच्छी होई तो अच्छी होई तो अच्छी लगे होगे तो लाइक करना आप नए है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना धन्यवाद